Hello friends, welcome to ixamBee. आज हम लोग बात करेंगे ट्रांसलेशन सेंटेंसेस के बारे में। जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि ट्रांसलेशन सेंटेंसेस किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स का एक बहुत ही महत्वपूर्ण हिस्सा है, तो इसलिए आज हम ट्रांसलेशन सेंटेंसेस के बारे में बात करेंगे। पहले देखिए directions. The following English sentences are followed by four different ways in which they can be paraphrased in Hindi language. Identify the sentence which is grammatically incorrect. यानी कि यहाँ पर एक हिंदी का सेंटेंस दिया गया है और उसके चार इंग्लिश ट्रांसलेशन ऑप्शंस दिए गए हैं। हमें जो भी ऑप्शन उस सेंटेंस से क्लियरली मैच होता है उसको यहाँ पे मार्क करना है। तो चलिए सेंटेंस पढ़ते हैं। शिक्षा हमें ऐसी कई चीजों को स्वीकार करने की ओर ले जाती है जिनसे नैतिकता, संस्कार और परंपरा हमें बचना सिखाती है। शिक्षा, शिक्षा का इंग्लिश ट्रांसलेशन होता है एजुकेशन। हमें ऐसी कई चीजों को, हमें यानी अस, ऐसी कई चीजों को यानी मैनी थिंग्स को स्वीकार करने की ओर, स्वीकार की ओर ले जाती है यानी लीड ले जाती हैं। तो अब हम इसके ऑप्शंस पे आते हैं, हम इन्हें पहले पार्ट पार्ट में चेक करेंगे। फर्स्ट ऑप्शन है education leads us to accept many things. यहाँ पर भी एजुकेशन का मतलब शिक्षा, लीड्स अस यानी ले जाती है, एक्सेप्ट यानी स्वीकार, यानी पहला ऑप्शन हो सकता है। सेकंड ऑप्शन है education leads us to accept many things, इसमें भी सेम वही है तो ये भी हो सकता है। थर्ड ऑप्शन है education directs us to accept many things, directs मतलब दिशा दिखाती है, तो ये ऑप्शन गलत होगा। Fourth option education misleads us to accept many things, mislead का मतलब होता है गुमराह करती है, तो ये ऑप्शन भी गलत होगा। अब हमें चेक करना है फर्स्ट और सेकंड ऑप्शन। अब हम हिंदी सेंटेंस के सेकंड पार्ट की तरफ आते हैं, जिनसे नैतिकता, संस्कार और परंपरा हमें बचना सिखाती है। जिनसे यानी डैट, नैतिकता यानी मोरालिटी, संस्कार कल्चर और परंपरा यानी ट्रेडिशन। तो आइए देखते हैं first option, education leads us to accept many things that morality, culture and tradition teach us to ignore. Ignore का मतलब होता है अनदेखा करना सिखाती है, तो फर्स्ट ऑप्शन गलत होगा। यहाँ पर इसका सही आंसर होगा second option, that morality, culture and tradition teach us to avoid, यानी हमें बचना सिखाती है, तो सेकंड ऑप्शन यहाँ पे सही होगा। इंग्लिश ट्रांसलेशन करते समय आपको यह ध्यान रखना होगा कि वह अपने सेंटेंस को एक लिमिट तक मैच करे और टेंसेस का विशेषकर ध्यान रखना होगा। अब हम आते हैं सेकंड सेंटेंस की तरफ। हमारे देश के सामने एक बहुत बड़ी समस्या संकीर्ण धार्मिक और भाषा संबंधी मतभेदों को दूर करने के लिए एक राष्ट्रीय दृष्टि के विकास की है।
पहला ऑप्शन है अ ग्रेट प्रॉब्लम हमारे हमारे का यहाँ पे मतलब होता है आर देश यानी कंट्री के सामने यानी बिफोर our country अब हम इसे चेक करेंगे। पहला ऑप्शन है a great problem before our country was ये ऑप्शन गलत होगा क्योंकि जैसा कि आपने देखा हिंदी सेंटेंस के अंदर यहाँ पर हम बात कर रहे हैं वर्तमान काल की, यानी कि प्रेजेंट टेंस की, जबकि फ़र्स्ट ऑप्शन में पास्ट टेंस के बारे में बात की गई है तो फ़र्स्ट ऑप्शन गलत होगा। सेकेंड ऑप्शन है a great problem before our country is the development इसे हम ले सकते हैं। थर्ड ऑप्शन है a great problem before our country is the development इसे भी हम कंसीडर कर सकते हैं। A great problem before the country यहाँ पर किसी कंट्री के बारे में बोला गया, हमारी कंट्री के बारे में नहीं बोला गया तो थर्ड ऑप्शन भी गलत होगा। अब हम आते हैं सेकंड और थर्ड ऑप्शन पर। A great problem before our country is the development of a national vision. National vision यानी एक राष्ट्रीय दृष्टि टू ओवरकम यानी दूर करने के लिए। Broad religious and linguistic differences broad broad का मतलब होता है जिसका दायरा बहुत विस्तार से होता है, जबकि यहाँ पर बात की गई थी संकीर्ण धार्मिक और भाषा संबंधी मतभेदों। संकीर्ण यानी नैरो तो यहाँ पर थर्ड ऑप्शन सही होगा। A great problem before our country is the development of a national vision to overcome narrow narrow यानी संकीर्ण रिलीजियस धार्मिक लिंग्विस्टिक यानी भाषा संबंधी डिफरेंसेस यानी मतभेदों को दूर करने के लिए। अब हम आते हैं थर्ड सेंटेंस की तरफ़। मनुष्य एक सामाजिक प्राणी है, समाज में उसके मित्र भी होते हैं, शत्रु भी, परिचित भी और अपरिचित भी। इसे भी हम दो पार्ट्स में डिवाइड कर लेते हैं। मनुष्य यानी मैन एक सामाजिक प्राणी है। पहले यहाँ पर आप ध्यान दीजिए टेंस की तरफ़, ये प्रेजेंट टेंस की बात कर रहा है तो हमें इसका विशेष ध्यान रखना होगा, काल का विशेष ध्यान रखना होगा। पहला ऑप्शन है man is a social animal, यह ऑप्शन हो सकता है। सेकंड है man is a social animal, ये भी सेम है, इसे भी हम कंसिडर कर सकते हैं। Man was a social animal, तो ये ऑप्शन गलत होगा, वॉज़ का मतलब हो जाएगा था। फोर्थ ऑप्शन है man is a social animal, तो इसे भी हम कंसीडर कर सकते हैं। दोबारा हम आते हैं फ़र्स्ट ऑप्शन की तरफ़। In the society he has friends. In the society मतलब समाज, यानी समाज में उसके ही हैज़ फ्रेंड्स, फ्रेंड्स यानी मित्र, एज वेल एज एनिमीज यानी शत्रु, एक्वेंटेंसेस यानी परिचित अपरिचित सब लोग होते हैं। सेकंड ऑप्शन है in the society he had, दोबारा से यहाँ पे पास्ट टेंस के बारे में बात की गई है तो ये ऑप्शन गलत होगा। थर्ड ऑप्शन तो ऑलरेडी गलत था। Man is a social animal, four in the society he has friends और एनिमीज, यहाँ पे बात की गई है और एनिमीज यानी मित्र और शत्रु तो ये ऑप्शन भी गलत होगा। तो इस सेंटेंस का सही इंग्लिश ट्रांसलेशन होगा फ़र्स्ट, यानी man is a social animal, यानी मनुष्य एक सामाजिक प्राणी है। इन द सोसाइटी यानी समाज में उसके ही हैज़ फ्रेंड्स मित्र भी होते हैं, शत्रु भी होते हैं, परिचित भी और अपरिचित भी। अब हम आते हैं फोर्थ सेंटेंस की तरफ़। मनुष्य के जीवन में लक्ष्य का होना बहुत आवश्यक है। लक्ष्य के बिना जीवन दिशाहीन तथा व्यर्थ ही है। मनुष्य यानी ह्यूमन के जीवन में, यानी ह्यूमन लाइफ में लक्ष्य का होना, यानी गोल, लक्ष्य यानी गोल का होना बहुत आवश्यक है, वेरी इंपॉर्टेंट। अब हम फ़र्स्ट ऑप्शन पे आते हैं। अब यहाँ पर भी देखिए, यहाँ पर प्रेजेंट टेंस के बारे में बात की गई है, तो हमें काल का विशेष ध्यान रखना है। पहला ऑप्शन है इट वॉज़ वेरी इंपॉर्टेंट, तो यहाँ पे वॉज़ आ गया, तो ये ऑप्शन गलत होगा। सेकंड ऑप्शन है it is very important to have a goal in human life, इसे हम कंसीडर कर सकते हैं। Third option it is very important to have a, इसे भी कंसीडर कर सकते हैं। Third it is very important to have a goal in human life, ये तीनों ऑप्शन बिल्कुल एक जैसे हैं तो हम इन्हें कंसीडर कर सकते हैं। अब हम आएँगे सेकंड पार्ट में। लक्ष्य के बिना जीवन दिशाहीन तथा व्यर्थ ही है। लक्ष्य यानी गोल के बिना विदाउट, जीवन यानी लाइफ, दिशाहीन यानी डायरेक्शनलेस तथा व्यर्थ ही है एंड पॉइंटलेस। सेकंड ऑप्शन है life without a goal is directionless and pointless, ये ऑप्शन हो सकता है। थर्ड ऑप्शन है लाइफ विद गोल। हम यहाँ पर बात कर रहे थे लक्ष्य के बिना और यहाँ पर दिया गया लाइफ विद गोल यानी जीवन लक्ष्य के साथ, तो ये गलत होगा। फोर्थ ऑप्शन है life without a goal is speechless. Speechless का मतलब होता है भाषाहीन, जहाँ पर बोलने के लिए कुछ नहीं होता। यहाँ पर हम स्पीचलेस की बात नहीं कर रहे हैं, हम यहाँ दिशाहीन यानी जिसके जीवन में कोई दिशा नहीं होती उसके बारे में बात कर रहे हैं। तो इसका सही आंसर होगा fourth, it is very important to have a goal in human life. Life without a goal is directionless and pointless. आप सब लोगों ने देखा कि इन सब सेंटेंसेस के अंदर हमें मेनली जिन बातों का ध्यान रखना है वो है काल, यानी हम किस टेंस की बात कर रहे हैं, और ग्रामेटिकल एरर्स की। आप सब लोग जानते हैं जैसे कि सेबी ग्रेड है 2023 राजभाषा राजभाषा का नोटिफिकेशन आ चुका है। यह कोर्स हमारी वेबसाइट पर भी उपलब्ध है। आप लोग आज ही इसके लिए एनरोल करें और अपने एग्जाम की तैयारी हमारे साथ करें।